हेलो दोस्तों, welcome to my channel Ayurveda - the base of life. Here is the second part of how to take care of your babies. जैसा कि आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा था कि न्यू बॉर्न बेबी से थ्री मंथ्स तक के बच्चे की हम देखभाल कैसे करें। आज के वीडियो में इससे आगे, जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि थ्री मंथ्स के ऊपर के बेबीज़ में क्या-क्या चेंजेस आते हैं, कौन सी एक्टिविटी जैसे बच्चे का पलटना, बैठना, चलना, बोलना वो कब शुरू करता है और हमें इसके बीच में क्या प्रिकॉशन लेने चाहिए और उसे क्या फूड सप्लीमेंट देना चाहिए। लेकिन सबसे पहले सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा मैंने बताया था कि तीन महीने के बच्चे को अपने सामने आप थोड़ी देर पेट के बल लिटाइए, जी हाँ, टमी टाइम, ये उसके डाइजेशन को इम्प्रूव करता है और आपने देखा है होगा कि बच्चे की गर्दन हिलती रहती है, तो ये उसे बैलेंस करने में भी बच्चे की हेल्प करता है। लेकिन एक सावधानी जो ज़रूरी है, ये प्रोसेस कभी भी दूध पिलाने के तुरंत बाद नहीं करना चाहिए, बच्चा वॉमिट कर सकता है। इस समय अगर बच्चे को आप कोई आवाज़ करते हैं तो वो साउंड सुनकर उसकी तरफ रिएक्ट करता है। फोर टू सिक्स मंथ तक के बच्चे को ब्रेस्ट milk या फॉर्मूला milk में ही रखना चाहिए। फाइव टू एट्थ मंथ का जब बच्चा हो जाता है तो इस बीच वो सपोर्ट लेकर बैठने लगता है, लेकिन बच्चे को मजबूती देने के लिए उसे oil massage आप रेगुलर करते रहिए। इसी समय बच्चे में Teething प्रोसेस भी शुरू होते हैं। कई बार बच्चे में दांत निकलते के समय बहुत चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है, लूज मोशन और वॉमिटिंग भी हो सकती है। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही हो तो आप डॉक्टर से कंसर्न करिए। इलेवन टू फिफ्टींथ मंथ तक का जो बच्चा होता है वो चलने लगता है, एक दो शब्द बोलना भी शुरू कर देता है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चा इलेवन मंथ में ही चले, हर बच्चे अपना टाइम अलग-अलग लेते हैं। लेकिन अगर इससे भी ज़्यादा टाइम हो रहा है और बच्चा चल नहीं रहा है या बैठ नहीं रहा है तो फिर आप डॉक्टर से एडवाइस ले सकते हैं। सिक्स मंथ के बच्चे को ब्रेस्ट milk के अलावा और फूड की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन छः महीना का हो, बच्चा अगर हो गया है तो आप उसको कुछ अलग से सप्लीमेंट दे सकते हैं, जैसे कि आप बनाना है, कुछ फ्रूट्स बनाना दे सकते हैं, एप्पल जो है वो दे सकते हैं, लेकिन वो बहुत अच्छे से बनाना को मैश करके दीजिए। एप्पल जो है थोड़ा सा लेकर उसको बॉयल कर लीजिए और हल्का सा उसको छिलके निकाल कर मैश कर दीजिए। प्रॉपर मैश करके देना चाहिए क्योंकि उसमें लम्स नहीं होने चाहिए। जब बच्चा खाना शुरू करता है तो उसे उसकी आदत नहीं होती है, इसलिए आप चम्मच से थोड़ा थोड़ा देना शुरू करें। छः सात दिन तक एक ही तरह का फूड उसको देना चाहिए, जिससे कि अगर उसमें किसी तरह का एलर्जी हो रही है उसके कारण तो वो हमें पता चल सकेगी।
आठ से दस महीने में आप सेमी सॉलिड फ़ूड शुरू कर सकते हैं, जैसे सूजी की पतली खीर या दलिया खूब घुटी हुई आप दे सकते हैं। दाल को बॉईल करके मूंग या अरहर की दाल लेकर उसे उसका पानी निकाल लीजिए, उसमें कुछ दाने दाल की डालकर उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद वो चम्मच से आप बच्चे को दे सकते हैं। इसके साथ ही आप लौकी, गाजर, आलू, स्वीट पोटैटो इनको भी बॉईल करके मैश करके दे सकते हैं। ये आप क्वांटिटी का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आप वन फोर्थ कटोरी से शुरू करिए और हाफ कटोरी तक ले जाइए, लेकिन इस समय आपको शुगर या सॉल्ट बच्चे को ज़्यादा नहीं देना चाहिए। खाना देना शुरू करते समय हमें जिन बातों का ध्यान रखना है वो है कि बच्चा खाना शुरू करने के बाद पॉटी कैसी कर रहा है, कभी कोई वॉमिट तो नहीं कर रहा है, उसमें कोई फूड एलर्जी तो नहीं हो रही है, या उसके गले में खाना फंस तो नहीं रहा है। टेन टू ट्वेल्व मंथ में आप थोड़ा सॉलिड फूड भी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इस समय तक बच्चे में टीथ्स आ जाते हैं और वो चीज़ों को कुतर कर खा सकता है, वो बाइट कर सकता है। इसलिए आप थोड़े से फ्रूट्स के कोई टुकड़े उसे पकड़ा सकते हैं, biscuit दे सकते हैं, वो धीरे-धीरे खाना शुरू करेगा। आप उसमें नए नए टेस्ट इंट्रोड्यूस करिए, लेकिन आप एक चीज़ का ध्यान रखिए कि एक समय पर एक ही तरह का टेस्ट दीजिए। अगर आप शुगर दे रहे हैं तो उसके साथ सॉल्ट मत दीजिए, क्योंकि बच्चे के लिए ये चीज़ें नई होती हैं और उसे उनको आदत होने में टाइम लगता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, अगर बच्चे में वैक्सीनेशन कराया है तो उसे दर्द और स्वेलिंग हो सकती है, उस जगह पे आप बर्फ़ की सिकाई कर सकते हैं। बच्चे में अगर नैपी रैश हो रहे हैं तो गुनगुने पानी से अच्छे से उसको साफ करके उस पर नारियल का तेल लगा दीजिए, उसको खुला रखिए या फिर ज़रूरी हो तो कॉटन की nappies पहनाइए, पर diaper उस समय मत पहनाइए। और अगर ज़्यादा प्रॉब्लम लगे तो आप डॉक्टर से एडवाइस लीजिए। अगर बच्चे में कभी लूज मोशन हो रहे हैं तो आप चीनी नमक पानी का घोल बनाकर उसे चम्मच से थोड़ा-थोड़ा देते रहिए। बच्चे को समय-समय पर धूप दिखाते रहिए, जिससे उसे विटामिन डी मिलते रहे और उसके बोन्स स्ट्रॉन्ग हो। बच्चे को कलरफुल चीज़ें, खिलौने इंट्रोड्यूस करिए, उससे उसके ब्रेन में भी डेवलपमेंट होता है। कोई भी टॉय ऐसा नहीं दीजिए जिसमें शार्प एड्स हो या हार्ड प्लास्टिक हो, वरना उसे चोट लग सकती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपने देखा कि बच्चे को हम क्या फूड सप्लीमेंट दें और उसे हम किस तरह देखभाल करके बड़ा करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये टिप्स यूज़फुल होंगे, आपके काम आएंगे।